जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज मैं आपको इस वीडियो में गंगा दशहरा के बारे में बताऊंगी। आइए जानते हैं इस महत्वपूर्ण पर्व की संपूर्ण जानकारी और इसका आध्यात्मिक महत्व। गंगा दशहरा हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण पर्व है जो गंगा नदी के पृथ्वी पर अवतरण का उत्सव है। इस दिन को विशेष रूप से गंगा नदी के किनारे बसे शहरों में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। यह पर्व ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को मनाया जाता है। इस वर्ष गंगा दशहरा 16 जून 2024 को मनाया जाएगा। इस दिन गंगा नदी में स्नान करना अत्यंत पुण्यदायी माना जाता है और इससे सभी पापों का नाश होता है। गंगा दशहरा की पुरानी कथा के अनुसार राजा भगीरथ ने अपने पूर्वजों की आत्मा की मुक्ति के लिए घोर तपस्या की थी। उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर गंगा माता ने स्वर्ग से धरती पर अवतरण किया। गंगा नदी ने राजा भगीरथ के पूर्वजों को मुक्ति दिलाई और इस प्रकार गंगा दशहरा का पर्व मनाया जाने लगा। गंगा दशहरा का धार्मिक महत्व बहुत अधिक है। इस दिन गंगा स्नान से सभी पापों का नाश होता है और व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है। गंगा जल को अत्यंत पवित्र माना जाता है और इसे जीवन के हर शुभ कार्य में उपयोग किया जाता है। गंगा दशहरा का सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व भी बहुत अधिक है। इस दिन गंगा नदी के किनारे मेले और धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होता है। लोग गंगा आरती में भाग लेते हैं और अपने परिवार और मित्रों के साथ मिलकर इस पर्व को मनाते हैं। आइए जानते हैं गंगा दशहरा की पूजा विधि। गंगा दशहरा की पूजा विधि कुछ इस प्रकार है। सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और स्वच्छ वस्त्र धारण करें। गंगा नदी या किसी पवित्र जलाशय के किनारे जाएं। गंगा माता की प्रतिमा या चित्र के सामने दीपक जलाएं। गंगा जल से स्नान करें और गंगा माता का ध्यान करें। गंगा स्तुति का पाठ करें और गंगा आरती में भाग लें। गरीबों और ज़रूरतमंदों को दान दें। गंगा दशहरा का मुख्य संदेश है शुद्धता और पवित्रता। यह पर्व हमें अपने जीवन में पवित्रता बनाए रखने और अपने कर्तव्यों का पालन करने की प्रेरणा देता है। साथ ही हमें गंगा नदी की स्वच्छता और संरक्षण के प्रति जागरूक बनाता है। तो दोस्तों, आपको गंगा दशहरा की संपूर्ण जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम।